पीजेपी हेड़कोर्टर के बाहर का महौल दिखाते हैं जहां मिठाईयां बटनी शुरू हो गई हैं नरेंद्र मोदी के सवर्थर में नारे लग रहे हैं और तमाल पीजेपी कारेकरता यहां पर मौजूद हैं जीत का लटू बटना शुरू हो गया पूरे जीत हमने ही जीत है हिंदुस्तान के लोगों पर भरोसा है हमारे हिंदुस्तान की किस्मत पर भरोसा है कब तक रूठी रहेगी सवेरा हो चुका है युआओं ने मोधी जी में विश्वास व्यक्त किया है युआओं ने मोधी जी को बोड दिया है देश उन्नती और तरक्की कर रहा है विकास का रास्ता कुल गया है अब मोधी जी के साथ है अभी तक सीटे पकी नहीं हुई है अभी तक सिर्फ रुजान आने ही शुरू जो रुजान ने ही शीट इसमें होनी है एक्सों पदास तक भी पहुंच सकती है इसमें कुछ नहीं कहा सकते हैं पीजेपी दफतर का यह मोहल आपको दिखा रहे हैं बीजेपी के दफतर में किस समय से जो कारेकरता है उनका चैलीब्रेशन आप दे सकते हैं किस तरह से यहा जो तमाम यहां पर कार करता है वो जुटना शुरू हो गया है और काफी लोग यह आप देखें पर नरेंग भूदी के कटाउंट लेकर और अमिस्ता की कटाउंट लेकर लोग यहां पर इस तरह से मौजूद है और मोदी भूदी के नारों के आपी पिल्खाल जो बीजेपी हम यहीं दिल्ली सही है बाजपा कार करता है और हम बाजपा के जीत का जस्मन आने आए जैसा कि कॉंग्रेस ने गुजरात में किया कि देश को जातिवाद आरक्षन इन जैसे मुद्द्य से देश को तोड़ना चाहा उसका जवाब जनता ने बहुत ही करारा कॉंग्रेस को इसको बाटने की राजनीति का काम क्या है गुजरात की जनता ने दिखा दिया है कि वह बाटने वाली राजनीति में विश्वास नहीं रखते वह विकास और मोधी जी के साथ है लोग यहां खरी है और विकाश की जीत दिला रही है और आप देख सकते हैं कि महौल यहां पर बिलकुल अब जश्न जो है वो शुरू हो चुका है तमाम कारी करता है आपर बीजेपी के जंडों के साथ पहुँच गए हैं और सब में बेहग खुशी है आप लोग बीजेपी के समर्थन में यहां पर पहुँचे कहां से आया चलिए एमदाबाद की आप इस वक्त तस्वीरें देख रहे हैं जहां जश्न का माहौल है आप देख सकते हैं एमदाबाद की यह तस्वीरें